ओके तो भाई लोग फाइनली लियो ओटीटी में आने के बाद हमने इसे फिर से देखा और इसके अंदर हमने इतने सारे बवाल वाले डिटेल्स को नोटिस किया ना भाई, देखकर आपका भी दिल खुश हो जाएगा। और डायरेक्टर Lokesh Kanagaraj को तो भाई साष्टांग दंडवत प्रणाम करने का मन करेगा कि उन्होंने हमें ऐसा मूवी दिया। पर भाई डिटेल्स इतना सारा था कि हम इसे एक वीडियो में दिखा नहीं सकते थे, इसीलिए हमने इसका दो पार्ट बना दिया, पता नहीं तीन पार्ट भी बन सकता है। तो ये leo movie hidden details का पार्ट टू है और पार्ट थ्री भी बहुत जल्द आने वाला है, हो सके तो पार्ट फोर भी। और हाँ, इसका फर्स्ट पार्ट हम मूवी रिलीज के बाद ही अपलोड कर दिए थे, तो आपने अगर अभी तक उसे नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, बाद में जाकर उसे देख लेना। तो फिर अब देरी किस बात की भाई, वीडियो लंबी हो रही है, चलो फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आई शॉट lcu का क्रॉसओवर मामला vikram से स्टार्ट हुआ है। तो vikram में जिस भी कैरेक्टर का एंट्री दिखाया है पहले आंख से ही दिखाया है। आप vikram का देख लो, अमर का देख लो, संदनम का देख लो या रोलेक्स का देख लो। अब वैसा ही एंट्री पार्थिवन का भी दिखाया है, पहले आंख से। अब आप इसे lcu का हिंट कहो या डायरेक्टर का एक स्टाइल, पर डायरेक्टर सब यहीं से मूवी को स्टार्ट करते हैं, तो हमने सोचा हम भी क्यों नहीं। नेक्स्ट, इसमें हमें इन बाप बेटा का दो प्रॉमिस वाला सीन दिखाया है और ये दोनों ही सीन गाड़ी के अंदर ही दिखाया है। पहला वाला वादा सीन स्टार्टिंग में दिखाया है और सेकंड वाला वादा सीन एंडिंग में दिखाया है क्लाइमैक्स के बाद। पर यहाँ नोटिस करने वाली बात यह है कि पहला वाला सीन में ड्राइवर की सीट पे पार्थिवन बैठा है और सेकंड वाला सीन में ड्राइवर की सीट पे उसका बेटा बैठा है। इसका मतलब स्टार्टिंग में पार्थिवन अपना बेटा को जो सिखाना चाहता था वो एंडिंग आते आते सीख चुका है। मतलब हम वो गोली चलाने के बाद या गुंडे बनने की बात नहीं कर रहे, वो तो ऐसे ही सिद्धू फूकने की बात कर डालता है। या ये नहीं कि पहले जो बाप सिखा रहा था अब उस बाप को बेटा सिखा रहा है, नहीं, हम तो ड्राइविंग की बात कर रहे हैं यार। बीच में एक सीन पर इसे गाड़ी सिखाते हुए भी तो दिखाया है ना, क्या मस्त कंटिन्यूटी डिटेल्स है ना, स्टार्टिंग लर्निंग एंडिंग। वैसे देखा जाए तो वो दूसरा पॉइंट भी सही लगता है। आपको क्या लगता है कमेंट करके बताना। अच्छा, आपने यहाँ एक और बात को नोटिस किया, जोशी की फोन जब पार्थिवन को नहीं लगता तो सत्या अपने बेटे सिद्धू को फोन करने को बोलती है, क्योंकि सिद्धू का फोन गाड़ी में ही रहता है, वो फोन स्कूल लेके नहीं जाता, मम्मी का डर है ना। इसीलिए जब पार्थिवन आज स्कूल के लिए लेट हो गया तो अपनी माँ को मत बताना बोल के प्रॉमिस करने को बोलता है, तो सिद्धू भी एक दिन फोन स्कूल में ले जाने के लिए अपने पापा को प्रॉमिस करने को बोलता है कि मम्मा को मत बताना। और शायद इसके बाद से ही वो हर दिन स्कूल में फोन लेके जाता है। तभी तो जब एंटोनी का कार सत्या के पीछे इनके घर तक आ जाता है तो फोन करने पर सिद्धू क्लास में होते टाइम फोन उठाता है। भाई पार्थिवन का वो प्रॉमिस बेकार नहीं गया है ना। वैसे भाई आपने इसका सेकंड प्रॉमिस को भी नोटिस किया क्या? पार्थिवन जो भी बोला ठीक है, पर यहाँ सिद्धू सीधा फूकने की बात कैसे कर डाला? कोई बेटा अपने पापा से ऐसे सीधा स्मोकिंग करने की बात कैसे कर सकता है? तो भाई इसका भी एक छोटा सा डायलॉग पीछे हमें दिखाया है कि सिद्धू स्मोकिंग करने आते टाइम बाहर एंटोनी के हाथों पकड़ा गया और एंटोनी वो बात पार्थिवन को बता दिया।
सुट्टे के फिराक में मेरे हत्थे चढ़ गया। <laughs>
पहले से ये बात पार्थिवन को पता चल गया होता है, इसीलिए सिद्धू भी बोलता है और क्या छुपाना। शायद इसीलिए वो सोचा होगा जब पकड़े गए हैं तो इसका डील भी कर लेते हैं। हाँ, लेकिन वो सब तो ठीक है, पर जैसे अब ये पकड़ा गया, वैसे फूकने के चक्कर में ये एक दिन कहीं रोलेक्स के हाथ लग गया ना, तो भाई वहां से निकलना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। नेक्स्ट, अब हाइना। हाइना का इसमें क्या जरूरत था और डायरेक्टर को स्पॉटेड हाइना ही क्यों चाहिए था, उसके बारे में तो हम पार्ट वन वीडियो में देख चुके हैं। अब हम बात कर रहे हैं इस हाइना की एनिमल मेटाफर्स यूज की। शॉर्ट में बोले तो जैसे एनिमल में रणवीर को एनिमल जैसे दिखाया है, सलार में प्रभास को डायनासोर जैसे दिखाया है, वैसे यहाँ लियो में पार्थिवन को हाइना के जैसे दिखाया है। हाइना जैसे एक सोशल एनिमल था, वो झुंड में रहता था, फिर उसका सारा झुंड मारा जाने के बाद वो एक शहर में आ जाता है, अपना पुराना वाइल्ड लाइफ छोड़कर एक परिवार के साथ रहता है और समय आने पर वो उस फैमिली के लिए अपना पुराना अवतार में आता है। वैसा कुछ कहानी पार्थिवन का भी है। ये पहले गैंगस्टर था, अपना गैंग के साथ रहता था और जब उसका गैंग बिखर गया, उसका बहन मारी गई, तो वो एक नया शहर में आ गया, एक नया लाइफ जीने लगा। उसे उस हाइना की तरह एक परिवार मिला जिनके लिए वो बाद में अपना पुराना अवतार में भी आ गया। ये बात को डायरेक्टर ने एक इंटरव्यू में खुद बोले है भाई, शायद इसीलिए भी वो पहले बोल रहे थे कि कुछ भी हो जाए पर लियो के स्टार्टिंग का दस मिनट मिस मत करना। ओ भाई फाइनली अब जाकर समझ में आ रहा है कि फर्स्ट लुक पोस्टर में पार्थिवन और हाइना को एक साथ क्यों दिखाए थे, आप समझ रहे हो ना। खैर अगर आप हमारा पुराना सब्सक्राइबर हो तो आपको पता होगा डायरेक्टर ये पहली बार नहीं कर रहे हैं भाई, वो पहले से ऐसा करते आ रहे थे। मास्टर में मेटाफोरिकली एक बिल्ली को दिखाया था और vikram में मेटाफोरिकली एक ईगल को। कैसे हमने ये दोनों वीडियो में अच्छे से बताया है, आप चाहो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, बाद में जाकर उसे देख लेना। नेक्स्ट, या सीन के बाद हम जानते हैं कि वो साइको गैंग के हाथों मरने वाला वेटरनरी डॉक्टर भी जोशी और पार्थिवन के करीबी बंदा था। लेकिन ये सुनने के बाद आपको भी लगा होगा ना, मेकर्स ऐसे कैसे किसी के साथ भी रिश्ता जोड़ते जा रहे हैं, इसे तो हम कभी इनके आसपास देखा भी नहीं। तो भाई नहीं, ऐसा नहीं है, इन्हें भी पार्थिवन और जोशी के साथ पहले दिखाया है, पर शायद थिएटर में देखते टाइम हम सब नोटिस नहीं कर पाए। ये देखो हाइना को ले जाते समय भी जोशी के साथ ये दिख रही है। ये Lokesh Kanagaraj है भाई, फालतू में अपने मूवी में किसी को नहीं दिखाते। नेक्स्ट, कलेक्टर को मारने के बाद पुलिस चौकन्ना हो गए है, इसलिए हम कुछ कर नहीं सकते, कुछ दिन चुपके रहो बोल के साइको गैंग को कोई फोन पे बताता है। वो जो भी है आंध्र प्रदेश से फोन करके बोल रहा है, क्योंकि हम इनके नंबर प्लेट पे देख सकते हैं एपी है, मतलब ये आंध्र प्रदेश से यहाँ आए हैं। पर आंध्र प्रदेश में रहकर ये बात उसे कैसे पता चला कि पुलिस उस मर्डर के बाद इन्हें ढूंढ रही है। भाई इसके बाद अगले सीन में ही आप देखोगे तो वो न्यूज सत्या देखते हुए दिख रही है, इसका मतलब वो भी न्यूज में देखकर ही इन्हें फोन किए होंगे, जैसे कि ये फोटो खींचने वाला बंदा, इसे कहाँ से पता चला जो ये यहाँ आ गया। ये भी तेलंगाना में ही होते टाइम टीवी में लियो का न्यूज देखकर इसे पता चला था। फिर उसके बाद ये कंफर्म करने यहाँ आ गया और फोटो खींच के हेरोल्ड का आदमी को भेज दिया। और एक बात, यहाँ सत्या शर्ट वाली बात के गुस्सा से शायद इसलिए इतनी जल्दी शांत हो जाती है क्योंकि पार्थिवन वही कपड़े पहनकर नीचे आता है जो पार्थिवन इनका फर्स्ट एनिवर्सरी में पहना था। नेक्स्ट, ओके, अब आगे पार्थिवन के बाइक नंबर प्लेट पर हमें जीरो सिक्स जीरो सेवन देखने मिल जाता है, जिसका मतलब है सिक्सटी सेवन, बोले तो thalapathy 67 जो कि लियो मूवी का ही रेफरेंस था। पर इसके बाद हमें पार्थिवन का थार पे लास्ट में 71 भी देखने मिल जाता है, जिसका मतलब हो सकता है ये thalapathy 71 का रेफरेंस हो या कहे leo 2 का रेफरेंस हो, जिसे आगे जाकर Lokesh Kanagaraj और thalapathy vijay बनाने वाले हो। क्योंकि इसके आगे हमें टी वाई भी देखने मिल जाता है, जो कि थलापति की फर्स्ट और लास्ट लेटर है। तो वन thalapathy 71 यार। वैसे भी डायरेक्टर पहले मास्टर का let me tell Kutti story song में भी कुछ ऐसा ही हिंट दिया था। ब्लैक बोर्ड की लेफ्ट साइड में सॉन्ग का रिलीज डेट और राइट साइड में टोटल स्ट्रेंथ 67 दिखाया और प्रेजेंट में 65। अरे यहाँ 64 होना चाहिए था ना, क्योंकि मास्टर तो थलापति 64 है, 65 तो उनका अगला मूवी बीस्ट था। अरे 64 का रेफरेंस यहाँ नहीं भाई, लियो में जैसे 67 का रेफरेंस नंबर प्लेट पे दिखाया है, मास्टर में भी वैसे 64 का रेफरेंस नंबर प्लेट पे ही दिखाया है। कैसे यहाँ आपको समझ नहीं आएगा, अब मास्टर वाला वीडियो देख लेना, सब समझ जाओगे। ठीक है, अब यहाँ 67 का हिंट दिया गया था तो आगे जाकर वो थलापति 67 को ही बनाए लियो नाम से, और अब यहाँ thalapathy 71 का हिंट मिल रहा है तो समझ जाओ भाई। अब आगे जब तक लोकेश थलाइवर 171, कैथी 2 और रोलेक्स की मूवी बना लेंगे तब तक विजय भी thalapathy 68, 69 और 70 बना लेंगे। उसके बाद फिर से ये दोनों मिलकर thalapathy 71 में लग जाएंगे। क्या बवाल सा डिटेल्स था ना, हमें पता था। नेक्स्ट, ये सीन में जो सारा लोग हाइना को नाम दे रहे थे, एल्सा, घोस्ट, हाचिकू, सुब्रमणि, वो कोई पार्थिवन का बताया हुआ स्टोरी नहीं था भाई, वो सब फिल्म कैरेक्टर के नाम ही था। डायरेक्टर ये बात खुद कंफर्म की है। चिंटू जो बोलती है एल्सा के नाम, वो एक कार्टून कैरेक्टर को देखकर बोलती है। सिद्धू जो बोलता है घोस्ट का नाम, वो गेम ऑफ थ्रोन्स देख के बताता है। फिर सत्या जो बताती है हाचिकू नाम, वो भी एक हॉलीवुड मूवी का डॉग की कैरेक्टर का नाम है। और अब अगर पार्थिवन का सुब्रमणि नाम देखे, वैसे हिंदी में इसे जुगड़ बांगड़ू ऐसा कुछ बताया है, पर तमिल में ये सुब्रमणि है, तो वो कमल हासन की मूवी मुंद्रम पिरई से एक डॉगी का रेफरेंस है। अभी Lokesh Kanagaraj की मूवी है तो कमल हासन की मूवी का रेफरेंस तो बनता है ना भाई, वो उनके एक बहुत बड़ा फैन जो है वो सब तो ठीक है, पर किसी ने ये नोटिस किया कि कॉफी शॉप में काम करने वाले लड़की लेफ्ट हैंड से लिखती है। वो कोर्ट मैरिज वाला सीन में सबने देखा होगा। अच्छा, कोर्ट मैरिज से याद आया, वो शादी वाला दिन ही रात को कॉफी शॉप पे वो कांड होता है। हम दोनों जगह पे पार्थिवन का सेम कॉस्ट्यूम देख सकते हैं, पर इसके बीच जब वो आउल वाला सीन आता है और ये लोग वेटरनरी डॉक्टर का एक्सीडेंट स्पॉट पर जाते हैं तो पार्थिवन का कॉस्ट्यूम अलग है। सुबह को रात को सेम कॉस्ट्यूम, तो बीच में पार्थिवन का कपड़े क्यों बदलेगा? शायद ये शूटिंग के टाइम का कोई मिस्टेक है। नेक्स्ट, ये सीन पर जब वो साइको चिंटू के तरफ जाता है तो बीस बाईस साल से छुपा हुआ पार्थिवन का अल्टर ईगो बाहर आ जाता है, क्योंकि पार्थिवन के सामने अब फिर से वही होने जा रहा था जो कि पहले उसके बहन के साथ हो चुका था। शायद इसीलिए यहाँ इसके आंखों में आंसू आ जाते हैं, जैसे कि लास्ट में वो फोटो को देखने के बाद आ गए थे, एकदम ओरिजिनल। बाकी सब तो वो नाटक था भाई। तो फिर से वही देखकर पार्थिवन खुद को रोक नहीं पाता और पार्थिवन का अल्टर ईगो बाहर आ जाता है। वैसे इसका अल्टर ईगो के बारे में हम अभी तक बात नहीं किए ना, कोई बात नहीं, आगे इसके बारे में अच्छे से बात करेंगे। अच्छा ठीक है, पर ये बात का क्या, टेस्ट फायरिंग में पार्थिवन इतना परफेक्ट निशाना कैसे लगाता है और कोई भी पार्थिवन से ये पूछता क्यों नहीं कि वो एक आम आदमी होते हुए भी ऐसे हेडशॉट कैसे मार सकता है? उसके बदले वो कुल्हाड़ी और एरो वाला सीन दिखा दिया क्या, इसके लिए ये रोज का है बोल के। नेक्स्ट, अब अगला ये गेट वाला डिटेल्स। जब फर्स्ट टाइम और लास्ट टाइम एलसीयू का कनेक्शन इसमें हमें दिखाया जाता है तो दोनों ही टाइम पार्थिवन इस गेट के पास ही दिखता है। फर्स्ट टाइम जब इसमें हमें एलसीयू का कनेक्शन दिखाया जाता है तो नेपोलियन के जरिए ही दिखाया जाता है और उनका एंट्री सीन हमें कहाँ देखने मिलता है, इस गेट में ही। तब पार्थिवन गेट में ही था। और लास्ट टाइम जब एलसीयू का कनेक्शन दिखाया जाता है तो vikram का फोन कॉल के जरिए दिखाया जाता है और तब भी पार्थिवन कहाँ होता है, उस गेट के पास ही। पर इसमें कौन सी बड़ी बात है, ये डिटेल्स तो आपको फुद्दू सा लगा होगा है ना। पर रुको भाई, असली डिटेल्स की बात हम अभी तक कहाँ किए हैं।
रुको जरा।
नेपोलियन का एंट्री पार्थिवन का घर के इस गेट से होना और पार्थिवन उसका welcome करना, मतलब नेपोलियन ही वो पर्सन है जिसके जरिए लियो मूवी में एलसीयू के लिए गेट खोला गया, क्या बोले इसके जरिए कनेक्शन जोड़ा गया। तो पार्थिवन भी उसका welcome किया। फिर जब मूवी खत्म हुआ तो पार्थिवन ये गेट को बंद करने गया क्योंकि इसे और किसी से कोई प्रॉब्लम नहीं, सब खत्म हो चुके हैं, इसका फैमिली सेफ जोन में पहुंच चुके हैं। तो एलसीयू का गेट ओपन रख के और क्या फायदा, फिर तो सब जबरदस्ती लगेगा ना भाई। नेपोलियन भी तो अब चला जाएगा या वापस चला भी गया होगा, इसीलिए वो जैसे एलसीयू का कैरेक्टर को welcome किया था वैसे एलसीयू को बाय बाय बोलने के लिए लास्ट में गेट पर चला गया और हमेशा के लिए एलसीयू का गेट बंद कर दिया। पर ठीक तभी से vikram का फोन आ गया, मतलब भले ही इसे अभी के लिए एलसीयू से और किसी का मदद नहीं चाहिए, पर एलसीयू को तो पार्थिवन का मदद चाहिए ना भाई, इसीलिए एलसीयू का बुलावा आ गया। बोले तो जो गेट एलसीयू के लिए बंद कर दिया था उसे अब फिर से खोलना पड़ेगा, या बोले हमेशा के लिए एलसीयू का गेट ओपन रखना पड़ेगा क्योंकि अब ये एलसीयू में आ चुके हैं। तो भाई देखा, भले ही कुछ फिल्म भाइयों को इसमें एलसीयू का कनेक्शन जबरदस्ती लगा हो, लेकिन डायरेक्टर जिस हिसाब से कनेक्शन जोड़े हैं ना भाई, मानना पड़ेगा। अब इस डिटेल से ही समझ जाओ, गेट को ही डिटेल्स बनाकर खेल गए भाई। नेक्स्ट, ये डिटेल्स उन भाइयों के लिए जिन्होंने सोचा था रोलेक्स का कैमियो पर मिला नेपोलियन का कैमियो सोचकर माथा पीट रहे हैं। भाई ये भी कोई सुपर हीरो से कम नहीं है। देखो कैथी में उन्होंने ऐसे ही एंट्री लिया था और थक के सोना स्टार्ट कर दिया था, ये तो आपने लियो मूवी में भी नोटिस किया होगा। पर एक बात और जो आपने मिस कर दिया होगा वो ये है कि नेपोलियन डरता है पर ईमानदारी से अपना ड्यूटी करना नहीं भूलता। कैथी में अगर आपने देखा होगा तो जब से उसे लगता है कि अब गुंडे कमिश्नर ऑफिस के अंदर आ जाएंगे तो वो सारे स्टूडेंट्स को जेल में बंद कर देता है और अकेला बाहर जाकर खड़ा रहता है। वैसे ही लियो में आप अगर देखोगे तो एंटोनी जब पार्थिवन के घर में आ जाता है तो नेपोलियन कैथी की तरह यहाँ भी घर को लॉक कर देके बाहर जाकर अकेला खड़ा रहता है। इससे क्या साबित होता है, वो हमेशा ईमानदारी से अपना ड्यूटी करता है और ऐसे करता है जैसे कि एक सुपर हीरो हो, उसका जान को चाहे जो भी हो जाए पर वो जिसे प्रोटेक्ट कर रहा है उनका कुछ भी नहीं होना चाहिए। और ऐसा काम भी ये कब कर रहे हैं, रिटायरमेंट के साठ दिन पहले। नहीं तो इस यूनिवर्स में ऐसा भी पुलिस वाले हैं जो रिटायरमेंट के पांच महीना होते हुए भी डरते हैं। आप कैथी में देखा है ना,
मतलब हम सब बलि के बकरे हैं। मुझे रिटायर होने में सिर्फ पांच महीने बचे हैं। आखिरी दिनों में मैं गुंडों से मार नहीं खाना चाहता हूँ।
तो ये सुपर हीरो नहीं तो और क्या है भाई। भाई हम तो इनका कैमियो को हल्के में नहीं ले सकते। अच्छा, इनका एक और बात आपने शायद नोटिस नहीं किया होगा कि कैथी में भी ये गन लोड करके दे रहे थे और इसमें भी ये वो चेस सीन में वही कर रहे हैं, गन लोड करके पार्थिवन को दे रही है। लेकिन इसके बाद ये एक और एक्शन सीन में भी दिख रहे हैं जहाँ पहली बार ये गन चलाते हुए दिख रहे हैं। मतलब उम्र के साथ साथ उनका बेडास लेवल भी बढ़ता जा रहा है। पहले जो सिर्फ गन लोड कर रहा था वो लियो की एंड आते आते गन चलाने लगा है। तो सोचो कैथी टू में और ये क्या नहीं करेंगे भाई। डायरेक्टर फिर से इन्हें इसमें जैसे दिखाए हैं।
मानना पड़ेगा। वैसे डायरेक्टर खुद एक इंटरव्यू में बोल दिए कि नेपोलियन को लियो में कुछ नहीं हुआ, वो वापस आएंगे। तो भाई अगली बार आप भी इनका जलवा देखने के लिए तैयार हो जाओ। नेक्स्ट अल्टर ईगो। अरे नहीं यार, उसे इस वीडियो में कवर करेंगे तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगा। कोई नहीं भाई, अल्टर ईगो के साथ लियो का बाकी सारे डिटेल्स के बारे में भी हम इसका आने वाली पार्ट्स में देखने वाले हैं, तो अभी के लिए इतना रहने देते हैं, ठीक है। बाकी आपका क्या कहना है इन सब के बारे में बताना चाहते हो तो हमें कमेंट करके बता सकते हो। हम इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं। अब अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई सब्सक्राइब कर लो।